Hi welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे how to calculate compound interest without using formula. तो compound interest का जो फार्मूला होता है A equal P in bracket one plus R upon hundred whole to the power N, उस फार्मूला का बिना यूज किए हम कैसे कैलकुलेट करेंगे compound interest. तो ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल के हेल्प से हम समझाते हैं। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं पी शुरू में जो प्रिंसिपल है वो दिया हुआ है लेट सपोज 500, ठीक है। तो इस 500 रुपीज़ का अब यहाँ पर दे दिया है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट एनुअली जो लग रहा है वो है आपका 10% एनुअली, ठीक है। ये यहाँ पर दिया रहेगा, तो एनुअली यदि दिया रहेगा तो आर इक्वल टू तो ठीक है बिल्कुल, क्योंकि एक साल में ही कंपाउंड करना है। नहीं तो क्या करता है कि हाफ ईयरली भी देता है, हाफ ईयरली कंपाउंड करने के लिए, या फिर क्वार्टरली, ठीक है, क्वार्टरली। तो ये इन तीनों में से कोई भी दे सकता है। तो जो भी देगा जिस कंडीशन के अनुसार, ठीक वैसे हम कंपाउंड करेंगे। यदि एनुअली देगा तो एक साल पे कंपाउंड करना होगा टेन परसेंट के इंटरेस्ट, और हाफ ईयरली देगा तो छः महीने में ही हमें कंपाउंड करना पड़ेगा। यदि क्वार्टरली देगा तो थ्री मंथ्स में ही करना पड़ेगा, क्योंकि थ्री मंथ्स का एक क्वार्टर होता है, है ना। यदि ट्वेल्व मंथ्स को डिवाइड करेंगे फोर से, देखिए ट्वेल्व मंथ्स को हमें डिवाइड करना है फोर से, four means quarter, one quarter, four से डिवाइड करेंगे तो थ्री मंथ्स आएंगे। तो थ्री मंथ्स का जो पीरियड है, ठीक है, उसको हम बोलेंगे कि वन क्वार्टर, ठीक है। मीन्स टू क्वार्टर मिल करके, टू क्वार्टर मिल करके हो जाते हैं half year, one half year, and four quarters मिल करके हो जाते हैं फुल वन ईयर, ठीक है। तो खैर आप समझ गए हैं। तो यहाँ पर हम ऐसे रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले ले लेते हैं हम कि टेन परसेंट एनुअली है, और हमें निकालना है टू इयर्स के लिए, टू इयर्स के लिए निकालना है क्या, compound interest. तो ध्यान दीजिए कैसे निकालते हैं हम। यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक साल का सिंपल इंटरेस्ट निकालेंगे। तो simple interest for the first year, for the first year. यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सिंपल इंटरेस्ट जो निकाल रहे हैं फर्स्ट ईयर के लिए, जैसा फार्मूला आपका सिंपल इंटरेस्ट का होता है ठीक वही यूज करेंगे simply, means P into R into T upon hundred, यही होता है ना। एक साल का यूज करना है फर्स्ट ईयर के लिए तो टाइम जो है वन हो जाएगा, और प्रिंसिपल तो पता ही है फाइव हंड्रेड रहेगा, फाइव हंड्रेड इंटू ये जो आर है वो आपका टेन है, तो ten into one upon hundred. यदि आप कैलकुलेट, यहाँ जीरो जीरो कैंसिल हो गया, जीरो जीरो इससे कैंसिल हो गया, मीन्स मिल गया आपको फिफ्टी, मतलब फिफ्टी रुपीज़ आ गया है आपका सिंपल इंटरेस्ट एक साल का। अभी जो सिंपल इंटरेस्ट एक साल का आया उसको हम प्रिंसिपल में, प्रीवियस वाले प्रिंसिपल में ऐड कर देंगे, पी प्लस एस आई निकालेंगे। ये किसके लिए निकाल रहे हैं, at the end of the first year, मतलब पहले साल के अंत में इतना हो जाएगा क्या अमाउंट, ये आपका अमाउंट हो जाएगा एक साल के अंत में, और अमाउंट तो निकालना ही पड़ेगा आपको अंत में। शुरू में जो अमाउंट होता है वो प्रिंसिपल ही होता है। अब जो एक साल के बाद जो अमाउंट निकलेगा वो प्रिंसिपल में एस आई को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका अमाउंट निकलेगा at the end of the second year. और ये जो एस आई निकलता है ना, यही एस आई compound interest भी होता है फॉर the first year, माने एक साल के लिए जो compound interest होता है वो एग्जैक्टली इक्वल होता है सिंपल इंटरेस्ट जो निकालते हैं एक साल का उसके, ठीक है, दोनों बराबर होते हैं। लेकिन हमें निकालना है दो साल का, तो चलिए हम बताते हैं आपको, आगे बढ़ते हैं फिर। तो अमाउंट जो निकाल लेंगे at the end of the first year वो निकलेगा पी प्लस एस आई। तो पी कितना है पहली बार 500 शुरू शुरू में लिए थे, plus S I simple interest for the first year 50 इसमें ऐड कर देंगे। तो अब ये हो गया अमाउंट 550, ठीक है। अब जो 550 है इसको हम प्रिंसिपल मानेंगे फॉर द सेकेंड ईयर, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट अब फिर से निकालेंगे, simple interest for the second year, दूसरे साल के लिए। तो दूसरा साल भी तो एक ही साल है ना, ठीक है। यहाँ पर दूसरा साल है वो वन ईयर ही है, तो एस आई उसके निकालेंगे तो टाइम जो लेंगे वो वन ईयर ही लेंगे। तो इसके लिए हो जाएगा पी आर टी, यहाँ भी फॉर्मूला लगेगा सेम चीज़, पी आर टी अपन हंड्रेड, लेकिन यहाँ पर जो प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल मानेंगे इसको, जो अमाउंट होता है उसी को प्रिंसिपल मानते हैं। तो this will be act as a principal, 550 will act as a principal. यहाँ पे यूज कर लेंगे 550 मल्टीप्लाइड बाई आर, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो तो सेम ही है, 10% ही रहेगा, टेन इंटू टाइम जो है वन होगा सेकेंड ईयर ना, दूसरे साल के लिए तो एक ही साल हुआ ना वो भी, ठीक है। अब यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल हो गया, ये जीरो इससे कैंसिल हो गया, आपको मिल गया यहाँ पर 55, ठीक है। ये 55 रुपीज़ जो मिला है वो सिंपल इंटरेस्ट है सेकेंड ईयर के लिए इतना। अब इस, अब हमें क्या करना है कि हमें निकालना है कि अमाउंट क्या होगा at the end of the second year. तो at the end of the second year का अमाउंट निकालने के लिए जो पहली बार, जो इसके पहले साल का, जो पहले साल के एंड में जो प्रिंसिपल है, मीन्स ये जो अमाउंट है, मतलब ये अमाउंट को ही तो प्रिंसिपल माने थे यहाँ पर पी 550, इसी में ऐड कर देंगे इंटरेस्ट। 550 में हमें ऐड करना होगा 55, तो ये निकल जाएगा amount at the end of third year, sorry second year. जो सेकेंड ईयर के एंड में आपका आ जाएगा अमाउंट कितना, 605, ठीक है। इसको ऐड करेंगे तो कितना मिलेगा, 605 रुपीज़। तो अभी ये हमने जो निकाला यहाँ पर, ये निकल गया amount at the end of the second year. और हमें निकालना है क्या, compound interest. तो हम लोग एक फार्मूला जानते हैं कि अमाउंट में से यदि हम माइनस कर देंगे प्रिंसिपल, ठीक है, तो आपका निकल जाएगा compound interest, ठीक है। सी आई इक्वल टू यही करते हैं हम। तो अमाउंट हमारा जो दूसरे साल में निकला था उसमें से माइनस करेंगे, ठीक है। तो six hundred five rupees total amount था at the end of the second year, minus कर देंगे प्रिंसिपल एट द बिगिनिंग। जो प्रिंसिपल एट द बिगिनिंग है कितना है, 500 है, तो 500 को माइनस कर देंगे तो आपको आ जाएगा 105।
तो one hundred five rupees is the com is the compound interest ठीक है? एक बार और ध्यान दीजिएगा, हमने तो compound interest निकाल लिया, लेकिन एक और तरीके से निकाल सकते थे। जो यहाँ पर फिफ्टी रुपीज़ है और जो यहाँ फिफ्टी फाइव रुपीज़ है, ये जो सिंपल इंटरेस्ट अलग अलग आया है फ़र्स्ट ईयर का एंड सेकेंड ईयर का, उन दोनों को भी ऐड कर देंगे तो निकल जाएगा compound interest ठीक है? या फिर आप इस फार्मूले का यूज़ कर सकते हैं। तो आप समझ चुके होंगे कि कैसे कैलकुलेट करना है हमें compound interest without using compound interest formula. मतलब जो compound interest का फार्मूला जो है A is equal to P in bracket one plus R upon hundred, इसका विदाउट यूज़ किए आप कैसे कैलकुलेट करेंगे compound interest. तो ये जो फार्मूला है वो इसी प्रोसेस से डिराइव भी हुआ है, ठीक है। आप यदि इसी प्रोसेस को यदि आप एक जनरल वे में सॉल्व करेंगे तो आपको ये फार्मूला डिराइव करके आ जाएगा, ओके। तो खैर इस वीडियो में इतना ही, बस मैं ये समझाना चाहता था कि कैसे आप विदाउट यूजिंग फार्मूला आप कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो यूज़ है वो RD Sharma के बुक में जो पहली एक्सरसाइज है compound interest का, उसमें केवल विदाउट यूजिंग फार्मूला हमें compound interest कैलकुलेट करना है। तो ये वीडियो जो है उसी के प्लेलिस्ट में लाइक कर रहेगी, ठीक है, या अभी आप देख रहे होंगे तो शायद उसी प्लेलिस्ट में आप देख रहे होंगे, ओके। तो आपको यदि समझ में आ गया तो आप अदर क्वेश्चंस को भी देख सकते हैं, सॉल्यूशंस मैंने सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हुए हैं, okay. Thank you so much for watching, bye.